अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, कैसे मेरे भाइयों। अभी इस वीडियो में आपको सऊदी अरब की ताज़ा खबर जो मेन होगी वो मैं आपको शेयर करूंगा, कोरोना की अपडेट दूंगा और लास्ट में बताऊंगा आपको कि अगर आपके पास में एब्सर अकाउंट है तो उसका पासवर्ड आप कैसे रिसेट करके दोबारा नया बना सकते हैं। तो वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूंगा कि सऊदी अरब में मस्जिदें बंद की गई है कोरोना वायरस की वजह से। जैसा कि कल था आपको 12 मस्जिद और आज है दस, 10 फरवरी और मैं आपको ये ट्वीट शेयर कर रहा हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि विद इन 72 आवर्स, इसमें लिखा हुआ है कि 72 घंटे के अंदर में 32 मस्जिद को बंद किया गया है सब पूरे सऊदी अरब में, क्योंकि कोरोना वायरस के केस सऊदी अरब में खास करके मस्जिदों के अंदर में ज्यादा निकल रहे हैं। इसको देखते हुए बंद किया गया है। बहुत सारे मस्जिद को शायद खोल भी दिया जाएगा साफ, साफ सफाई करने के बाद, फिलहाल बंद किया गया है। जैसा कि आपने लास्ट वीडियो देखी होगी मेरी, अगर आपने नहीं देखी है तो देख लीजिए, यहाँ पर कैसे लोग मस्जिद में नमाज पढ़ रहे बिना नमाज के, बिना मास्क के, इन सब की भी वीडियो उसके अंदर शामिल है, जाकर के देख लेना। फाइन वाला मास्क वाला वीडियो मैंने बनाया था, थोड़ी देर पहले अपलोड किया था, तो आप जाके देख लेना। वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेक कर लो लास्ट वीडियो। फिलहाल अल्लाह जो चाहे, अल्लाह रसूल जो चाहेंगे वही होगा। बाकी देखते हैं, ये कोरोना तो बढ़ ही रहा, घटने का तो कोई नाम ही नहीं ले रहा। तो आज है 10 फरवरी, आज आपको कोरोना की रिपोर्ट शेयर कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन सौ उनहत्तर, थ्री सिक्सटी नाइन केस सऊदी अरब में निकले हैं, जिसमें 173 केस सिर्फ रियाद में निकले हैं। तो कोरोना के केस में कोई घटा हुआ तो दिख नहीं रहा, ये बढ़ा हुआ ही दिख रहा है। ये कोरोना के केस है। तो आपके साथ और शेयर करना चाहता हूँ सैलून के हवाले से। आप देख सकते हो ट्वीट, इसमें बताया गया है कि सऊदी अरब में जितने भी सैलून हैं उन सबको हिफाजती इकदामात कर लेना चाहिए। जितने भी सैलून वाले भाई, बार्बर शॉप वाले भाई हो, भाई हिफाजत इकदामात कर लो और अपना नियम कानून जैसा बनाया हुआ इन लोगों ने सऊदी अरब में उस तरीके से फॉलो करके पीपीई किट वगैरह मास्क लगा के इसकी साफ सफाई करके सैनिटाइजेशन करके अपना दुकान संभालो भाई। और किसी ने कोई रिपोर्ट विपोर्ट कर दी तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी आपको। तो ये थी सऊदी अरब की लेटेस्ट अपडेट में जो आपको शेयर कर दिया हूं। अब हम बात कर लेते हैं, जावेद भाई मेरा एब्सर अकाउंट का पासवर्ड याद नहीं है, जो मैंने एब्सर अकाउंट बनाया था तो वो मुझे याद नहीं है, तो इसका पासवर्ड को हम कैसे ढूंढे। जैसा कि आपको मैं बता दूं, जैसा ही आप पहली बार एब्सर अकाउंट बनाते हो तो आप account number, mobile number register करते हो, इसके बाद आप फिंगर देते हो, ये वाला ये वाला फिंगर देते हो, तो एब्सर मशीन से आपका एब्सर अकाउंट बन जाता है। जैसे ही एब्सर अकाउंट बन जाता है वैसे ही आपको एक कोड आएगा आपके मोबाइल पे, जो कि वो कोड पासवर्ड होता है, ठीक है, वही आपका पासवर्ड होता है जब आप दोबारा लॉगिन करते हो, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको शेयर करना चाहता हूं कि पासवर्ड को रिसेट कैसे करें, आगे और भी बताता हूं मैं आपको, आप ये वीडियो देखिए। दोस्तों आप लोग कमेंट करो, जावेद भाई मैं Absher id का पासवर्ड भूल गया हूं, इसको कैसे रिकवर करूं। तो आपको सबसे पहले यहां पर आना है और डब्ल्यू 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 डॉट एब्सर देखो डॉट एस ए आ जाएगा। इसके बाद ये पहला वाला ऑप्शन है, इसको क्लिक कर देना है। मोबाइल से मैं बता रहा हूँ, इंडिविजुअल पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये इंग्लिश का देखो ऑप्शन यहाँ पर इंग्लिश पर क्लिक कर देना है ताकि ये लैंग्वेज आपकी इंग्लिश हो जाएगी यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे देखो ये फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे इकामा नंबर डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, ये वाला कोड डालना है। जब ये वाला आप कोड डाल दोगे तो इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आता है, मैंने अभी चूज करना है। देखो ये पासपोर्ट नंबर, तो आप अपना पासपोर्ट नंबर यहाँ पे डालना, जो आपका पासपोर्ट नंबर है। तो आपके मोबाइल नंबर पे कोड जाएगा, ओटीपी जाएगा, ठीक है।
ये वीडियो आपने देख लिया। इसके जो लास्ट में मैंने कहा कि जो ओटीपी आएगा, एक ओटीपी आएगा आपका मोबाइल नंबर दोबारा से सब कुछ वेरिफिकेशन होगा, लेकिन जो, जो दूसरा ओटीपी आएगा उसके अंदर में ओटीपी में पासवर्ड होगा। तो आपको मोबाइल पे जो पासवर्ड की तरफ मैसेज आएगा वो आपका खास पासवर्ड होगा, जो आप इकामा नंबर और इस, उसी जो मोबाइल में मैसेज आया उससे आप लॉगिन करोगे तो वहां पर जैसे ही लॉगिन करोगे तो वहां पर आपका जो इकामा नंबर वो डालना है, जो पासवर्ड मोबाइल पर आया है वो डालना है। इसके बाद वहां पर आपको बोलेगा create user name, create password. तो यूजर नेम क्रिएट अलग अलग करना, जैसे मान लो कि मेरा नाम जावेद है तो मैं जावेद आलम लिखूंगा तो वहां पर वो यूजर नेम क्रिएट नहीं होगा। Javed three two one five, Javed at the rate one two three, जैसे मैंने Javed one two three user name रख लिया तो मैं Javed one two three password रख लूं तो वो नहीं होगा। यहाँ पर पासवर्ड कुछ और होना चाहिए आपके नाम से हट के। तो आपको पासवर्ड भी आठ अंकों का बनाना है, ठीक है। पासवर्ड आठ आठ डिजिट का होना चाहिए। आठ डिजिट मतलब कि एक अल्फाबेट जो ए बी सी डी है वो बड़ा हो, इसके बाद नाम का अक्षर छोटा हो, लेकिन यूजर नेम में जो नाम होगा वो नाम सेम सेम मत डालना। इसके बाद सेम प्रोसेस है डेट ऑफ बर्थ डालना, सब चीज करके नीचे का प्रोसेस करके वो आपका यूजर आईडी बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप दोबारा से ABSHER का ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें आप लॉगिन कर सकते हो वहां पर, ठीक है। इस बारे में आप बोलोगे तो मैं दोबारा से न्यू वीडियो बनाऊंगा इस तरीके से सारा प्रोसेस है। फिलहाल मैंने आपको समझाया है क्योंकि बहुत लोगों को समझ आ जाती है, इसके लिए मैंने समझाया, क्योंकि मेरे पास में कोई मिल नहीं रहा है ABSHER ID बना हुआ होता ना किसी का तो रजिस्ट्रेशन करना होता ऊपर में, तो मैं वो वीडियो बना लेता। ढूंढता हूं मैं किसी को, अगर मिलता है तो मैं इस पर वीडियो बनाता हूँ, खास करके स्क्रीनशॉट के साथ जो भी है, ठीक है। बहुत शुक्रिया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज।